हेलो दोस्तों, मैं हूं फैयाज और आप देख रहे हैं Sab kuch sikho. आज के इस वीडियो में मैं आपको bypass coupler के बारे में बताऊंगा। ICF कोच में bypass coupler का इस्तेमाल कब होता है और क्यों होता है, कहाँ होता है, कैसे होता है। अगर आपको ये सारी जानकारी चाहिए तो आज का ये वीडियो आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। देखिए, ICF कोच में कई बार ऐसा होता है कि जब सेक्शन में जब कोई train चलती है तो सेक्शन में उसका जो बीपी पाइप होता है, यानी कि जो ब्रेक पाइप होता है जिसे हम train pipe भी कहते हैं, वो कई बार फट जाता है, लीकेज हो जाता है, ख़राब हो जाता है और उसको सेक्शन में रिपेयर नहीं किया जा सकता है। तो आप सबको पता है कि बीपी पाइप की वजह से train में ब्रेक लगता है और ब्रेक रिलीज होता है। लेकिन अगर बीपी पाइप फट जाए या बीपी पाइप खराब हो जाए, उसमें से हेवी लीकेज हो जाए और उसे रिपेयर ना किया जा सके तो train का braking system पूरी तरह से बंद हो जाएगा और train आगे नहीं जा सकती है। इससे बचने के लिए train pipe सिस्टम में, यानी कि जो हमारी पैसेंजर गाड़ियां होती हैं उनमें train pipe सिस्टम होता है, एक फीड पाइप होता है और एक एफपी होता है जो फीड पाइप कहलाता है और एक ब्रेक पाइप होता है जिसे हम बीपी कहते हैं। तो अगर बीपी में प्रॉब्लम आ जाता है तो हम क्या करते हैं कि कोच को बाईपास कर देते हैं। जिस कोच के बीपी पाइप में प्रॉब्लम आती है, लीकेज या कोई भी प्रॉब्लम आती है जिसके वजह से उस कोच का braking system पूरे गाड़ी को प्रभावित करता है, तो हम क्या करते हैं उस कोच को बाईपास कर देते हैं। और बाईपास करने के लिए चाहिए होता है bypass coupler. और ये bypass coupler होता कैसे है और ये वर्क कैसे करता है, कोच को बाईपास कैसे करते हैं, ये पूरी जानकारी मैं आज आपको इस वीडियो में दिखाऊंगा। और आपको थोड़ा सा एनिमेशन, थोड़े से फोटोज और थोड़े से रियल वीडियोस के हिसाब से मैं आपको बताने की कोशिश करूंगा। ये कुछ एनिमेशन है जो अभी मैं आपको दिखाऊंगा, जिसे मैंने पावर पॉइंट में बनाया है और मैं आपको इसमें समझाने की कोशिश करूंगा कि bypass coupler का इस्तेमाल क्यों, कब और कैसे होता है। इसके अलावा मैंने एक वीडियो भी बनाया है जिसमें मैंने bypass coupler को दिखाया है कि उसे कैसे कपल करते हैं, कहां कपल करते हैं, किस पाइप से किस पाइप को जोड़ते हैं और ये पूरा सिस्टम कैसे होता है। तो चलिए हम चलते हैं अपने लैपटॉप स्क्रीन की तरफ और देखते हैं वो एक छोटा सा एनिमेशन और फोटोज और कुछ वीडियोस और समझते हैं कि ये बाईपास होता क्या है और ये कैसे किया जाता है। तो देखिए, आ गए अभी हम अपने लैपटॉप स्क्रीन पे और यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो यहाँ पे आपको तीन कोच दिख रहा है जिसे मैंने बनाया है। हालांकि अच्छा नहीं बना होगा, फिर भी जैसा भी बना मैंने बनाया है। अब देखिए यहाँ पे आपको तीन कोच दिख रहे हैं और यहाँ पे अगर लेफ्ट साइड से बात की जाए, जो लेफ्ट साइड का जो कोच है वहां से मान लीजिए कि इंजन लगा हुआ है और ये बीच का एक कोच है और एक बाद का कोच है। इसमें जो आपको थोड़ा सा ग्रे कलर का जो पाइप दिख रहा है ये एफपी है, यानी कि ये फीड पाइप है जो ग्रे कलर का आपको पाइप दिख रहा है। और यहाँ पे जो ग्रीन कलर का आपका पाइप दिख रहा है वो यहाँ पे मैंने बीपी बनाने की कोशिश की है, यानी कि ब्रेक पाइप। तो अगर मैं व्हाइट बैकग्राउंड पे व्हाइट लेता तो एफपी दिखता नहीं है, हालांकि एफपी का जो कलर कोड है व्हाइट होता है। तो मान लीजिए जो ग्रे कलर का है वो एफपी है और जो ग्रीन कलर का है वो बीपी है, ब्रेक पाइप है। तो अगर आप इस ड्राइंग को देखेंगे तो यहाँ पे आपको साफ दिखेगा कि जो एफपी पाइप होता है वो ये इंजन से जब शुरू होता है तो हर कोच में चला जाता है, लेकिन वो सिर्फ एक्सिलरी रिजर्वायर से जुड़ा रहता है। अब यहाँ पे मैंने इंडिकेट किया है एक्सिलरी रिजर्वायर को येलो कलर से, तो आप ध्यान से देखिए जो हमारा येलो कलर है वो एक्सिलरी रिजर्वायर है और यहाँ पे उसी से सिर्फ एफपी कनेक्ट है। तो अभी आप ब्लिंक होता हुआ देख सकते हैं। जबकि जो हमारा बीपी है, बीपी से बाकी जितने भी हमारे ब्रेक कंपोनेंट होते हैं, जो ब्रेकिंग के जो पार्ट्स होते हैं, वो सारे बीपी से जुड़े होते हैं। यानी कि हमारा डीबी जो होता है वो बीपी से जुड़ा होता है। इसके अलावा जो हमारे बीएमबीसी वगैरह होते हैं, सारे जो एयर प्रेशर जाता है वो सब बीपी से ही होता है। तो यहाँ पे इस ड्राइंग में मैंने यही बताने की कोशिश की है कि एफपी जो है सिर्फ यहाँ पे एक्सिलरी रिजर्वायर को भरने का काम करता है, जबकि बीपी हमारा डीबी से कनेक्ट होता है और बाकी चीजों से कनेक्ट होता है। तो यहाँ पे देखिए एफपी का मतलब होता है फीड पाइप, कोच में फीड पाइप एक्सिलरी रिजर्वायर के साथ जुड़ा होता है, जबकि अगर हम बीपी की बात करें इसका मतलब होता है ब्रेक पाइप, यानी कि कोच में ब्रेक पाइप जो है बाकी डिस्ट्रीब्यूटर वॉल्व, जिसे कि हम शॉर्टकट में डीबी कहते हैं, उसके साथ कॉमन पाइप ब्रैकेट के साथ जुड़ा होता है। तो देखिए ये अभी गाड़ी में कोई प्रॉब्लम नहीं है, जिधर एफपी और बीपी लिखा हुआ है इधर इंजन जुड़ा हुआ है, मान लीजिए कि इधर से ही इंजन जुड़ा है, इधर से ही प्रेशर आ रहा है, सब जगह प्रेशर आ रहा है, पूरा फंक्शन बढ़िया काम कर रहा है, पूरी गाड़ी बढ़िया काम कर रही है। लेकिन अगर हम यहाँ पे करें, इस वाले एनिमेशन में बात करें तो यहाँ पे देखिए कोच नंबर टू में आपको जो यहाँ पे बीपी पाइप है उसमें बीच में रेड कलर का एक आपको ब्लिंक करता हुआ दिख रहा है। इसका मतलब है कि वहां से जो है ये बीपी पाइप वो क्रैक हो गया है, टूट गया है, फट गया है, लीकेज हो गया है और ये रिपेयर नहीं हो सकता। और ये गाड़ी सेक्शन में है, यानी कि रास्ते में जहां जा रही है कहीं रास्ते में ये घटना हो गई है, पाइप फट गया है, तो यहाँ पे तो रिपेयर हो नहीं सकता है, कोच भी नहीं बदल सकते हैं क्योंकि सेक्शन में कोच कहां से आएगा। तो यहाँ पे प्रॉब्लम हो गई है। अब ये प्रॉब्लम हुई है बीपी पाइप में, और जब बीपी पाइप में प्रॉब्लम हुई है तो इसके वजह से पूरा प्रेशर डाउन हो जाएगा और पूरी गाड़ी का braking system बंद हो जाएगा। तो इसके लिए ही हम bypass coupler का यूज करते हैं, और वो कैसे करते हैं मैं आपको वो भी आपको दिखाऊंगा कि उसको कैसे किया जाता है। ऐसी कुछ एनिमेशंस के हिसाब से मैं आपको दिखाऊंगा। देखिए अगर किसी कोच का ब्रेक पाइप टूट जाए या फट जाए तो train का ब्रेक काम करना बंद कर देगा, और अगर ये खराबी सेक्शन में होगी तो मरम्मत का काम भी नहीं हो सकता और कोच को बदला भी नहीं जा सकता। इसकी वजह से ट्रेन चलेगी नहीं, वहां से आगे जाएगी नहीं। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, अगले स्लाइड में देखते हैं। इस समस्या का समाधान है bypass coupler. जब इस तरह की समस्या आती है तो इसका समाधान होता है bypass coupler. और अभी आपको bypass coupler का जो फोटो दिख रहा है ये आप देख सकते हैं कि इसका एक एंड जो है बीपी का है, जबकि दूसरा एंड यहाँ पे एफपी का है। यानी कि एफपी और बीपी के दो पाम को एक साथ वेल्ड करके इसको बनाया जाता है ताकि एक तरफ ये एफपी से जुड़ सके, दूसरी तरफ बीपी से जुड़ सके। तो ऐसा क्यों है वो भी मैं आपको दिखाऊंगा। देखिए इसका क्या है, बाईपास जो कपलर होता है, bypass coupler में एक तरफ बीपी पॉम एंड होता है जो दूसरी तरफ एफपी पॉम एंड में लगाया जा सकता है, बीपी पॉम एंड में। bypass coupler का एक सिरा एक कोच के बीपी कपलर के साथ जुड़ता है, जबकि दूसरा कोच, दूसरा सिरा कोच के दूसरे कपलर के साथ जुड़ता है। तो इस तरह से ये पूरा bypass coupler काम करता है। यहाँ पे अगर आप फोटो में देखेंगे तो एक आपको जुड़ा हुआ दिख रहा है और यहाँ पे एक कपलर अलग अलग दिख रहा है जिसको कि एक साथ रख के वेल्डिंग किया जाता है। तो ये bypass coupler है। अब देखिए यहाँ पे मैंने दोनों फोटो ले रखे हैं और यहाँ पे मैं आपको दिखा दूं कि bypass coupler कैसे काम करता है। देखिए जो सबसे पहले ऊपर वाला जो एनिमेशन है और अब ध्यान से देखिए तो ये वाला जो एनिमेशन है ये बिल्कुल सिंपल है, जैसा हमारी गाड़ी चलती है सारे कनेक्शन वैसे ही हैं, इसमें कोई बदलाव नहीं है। लेकिन अगर नीचे वाले जो हम कनेक्शन की बात करें तो यहाँ नीचे वाले कनेक्शन में देखिए, यहाँ पे आप देखेंगे तो ये कनेक्शन कुछ अलग है और यहाँ देखेंगे तो ये कनेक्शन अलग है। ऊपर वाले में यहाँ पे अलग कनेक्शन है। अब बहुत ध्यान से देखिए, यहीं पे सबसे इंपॉर्टेंट चीज है, यहाँ का कनेक्शन अलग है, जबकि नीचे वाले देखेंगे तो यहाँ पे कनेक्शन अलग है, दोनों में अलग अलग कनेक्शन है। तो ऊपर वाला जो है वो जो पहले हमारी गाड़ी चलती है, जो नॉर्मली हमारा जो कनेक्शन होता है, जो एफपी एफपी से जुड़ता है, बीपी बीपी से जुड़ता है, वो जो हमारा नॉर्मल जो डेली का हमारा है वो चीज है रेगुलर। लेकिन नीचे वाला जो है ये बाईपास किया गया है, bypass coupler है। अब इसमें bypass coupler कौन सा है मैं आपको वो दिखा देता हूं। यहां पे आप देखेंगे तो जो ये ग्रीन वाला हिस्सा है ये bypass coupler है। अब होता क्या है, आप बहुत आराम से समझिए इस चीज को, बहुत ध्यान से समझिए। ये जो बीच का कोच है इसका यहां पे जो ब्रेक पाइप है बीपी वो बीच में फट गया है, यानी कि जब इंजन से हवा आएगा तो यहां से हवा निकल जाएगा और गाड़ी का braking system काम नहीं करेगा, ये आपको पता चल गया। तो हमें इस कोच को डमी कर देना है। डमी करना है मतलब इसके braking system को बंद कर देना है और इसके पहले वाले कोच के जो भी एयर प्रेशर है उसको हमें इसको छोड़ के इसके बाद वाले कोच में भेज देना है। तो इसको बाईपास करते हैं, यानी इस कोच को हमें बाईपास कर देना है। तो उसके लिए क्या करेंगे, सबसे पहले इंजन के पास हम क्या करते हैं, एफपी कनेक्शन को बंद कर देते हैं, यानी कि हम पूरे गाड़ी में एफपी के सप्लाई को बंद कर देते हैं, एफपी पाइप को डमी कर देते हैं और यहां से जो हमारी गाड़ी हो जाती है वो सिंगल पाइप हो जाती है, जो कि ब्रेकिंग टाइम और इसका रिलीजिंग टाइम बढ़ जाता है सिंगल पाइप होने से। तो उस पर हम फिर कभी बात करेंगे कि सिंगल पाइप क्या होता है और ट्विन पाइप क्या होता है और मालगाड़ी में कौन सा होता है और अपने पैसेंजर ट्रेन में कौन सा होता है, सिंगल पाइप के क्या फायदे हैं, डबल पाइप के या ट्विन पाइप के क्या फायदे हैं और सिंगल पाइप के क्या घाटे हैं, वो सारी चीजें हम कभी फिर दूसरी वीडियो में बात करेंगे। अगर आप लोग को जानना है तो कमेंट करके अगर बताएंगे तो मैं उसके ऊपर भी वीडियो बनाऊंगा। तो यहाँ पे देखिए सबसे जो यहाँ पे सिस्टम है वो क्या है। मान लीजिए कि इंजन का हवा आ रहा है पहले कोच में, यहाँ पे जो हमारा इंजन का जो बीपी, गाड़ी को ब्रेकिंग के लिए बीपी इंपॉर्टेंट है, एफपी हो ना हो कोई फर्क नहीं पड़ता है, बीपी होना चाहिए, बीपी सही हो तो गाड़ी हमारी सही चलेगी। तो यहाँ पे हमारा बीपी पाइप फट गया है, तो हम क्या करेंगे, एफपी को डमी कर देंगे और उसके बाद जिस कोच का बीपी पाइप फटा है उसके पहले वाले कोच के एफपी को हटा देंगे, यानी एफपी और बीपी का कनेक्शन हटा देंगे और इसके पहले वाले कोच के बीपी को एफपी से जोड़ देंगे। जिस कोच का बीपी फटा है उसके एफपी को हम उसके पहले वाले कोच के बीपी से जोड़ देंगे, यानी कि को ए, मान लीजिए कि पहला कोच ए है तो ए का बीपी प्रेशर कोच बी के एफपी पाइप में जाएगा और उसके बाद एफपी पाइप से होते हुए कोच सी के वापस बीपी में पहुंच जाएगा। यहीं पे bypass coupler का काम होता है। bypass coupler क्या होता है कि एक बार एफपी से एक सिरा जुड़ जाता है और दूसरा सिरा बीपी से जुड़ जाता है। तो bypass coupler यहां हम लगा देंगे, दोनों तरफ कोच के दोनों एंड में bypass coupler लगाएंगे। जिस कोच के ब्रेक पाइप में लीकेज है या ब्रेक पाइप फट गया है, उसके एफपी पाइप को हम उसके आगे और पीछे वाले कोच के बीपी से जोड़ देंगे, यानी कि इधर का कोच और इधर का कोच, इन दोनों कोच के बीपी प्रेशर को बीच वाले कोच के एफपी पाइप में दे देंगे। तो क्या होगा, इधर के कोच का बीपी प्रेशर बीच वाले के एफपी पाइप से होते हुए इधर वाले के बीपी में चला जाएगा, तो बीच वाला coach bypass हो जाएगा, लेकिन पूरी ट्रेन सिंगल पाइप हो जाएगी। तो इसके वजह से ब्रेकिंग टाइम और रिलीजिंग टाइम बढ़ जाएगा और इस चीज़ का ध्यान गार्ड और ड्राइवर को रखना पड़ता है। तो bypass coupler का इस्तेमाल कुछ इस तरह से किया जाता है। और bypass coupler कैसे जोड़ते हैं या कैसा दिखता है, अभी मैंने आपको फोटो में दिखाया है, एक छोटा सा मैं आपको वीडियो दिखा देता हूं ताकि आपके ध्यान में आ जाए, समझ में आ जाए कि उसको कैसे जोड़ा जाता है। अभी तो आपने ये फोटो और एनिमेशन देखा है, तो चलिए एक छोटा सा वीडियो देख लीजिए और उसको समझने की कोशिश करिए कि ये कैसे होता है। अच्छा, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, अगर आप C&W स्टाफ है, रेलवे स्टाफ है, तो ये जानना आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है कि बाईपास कपलिंग को कैसे जोड़ा जाता है, कैसे नहीं जोड़ा जाता है, या फिर इसको कैसे अटैच और डी अटैच किया जाता है। इसके अलावा जब भी बाईपास कपलिंग को जोड़ा जाता है तो जो एंगल कॉक होते हैं उनको बंद किया जाता है, क्योंकि इंजन की तरफ से प्रेशर आ रहा है। अगर आप एंगल कॉक को बंद किए हुए पाइप के कनेक्शन को कपल है अनकपल करेंगे तो वो आपको चोट पहुंचा सकती है। तो इसलिए एंगल कॉक को बंद करना और उसके बाद जिस गाड़ी को बाईपास कर रहे हैं मैनुअली उसको रिलीज करना, उसके ब्रेक को छुड़ाना बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ये बिल्कुल भूलना नहीं चाहिए। मैनुअली ब्रेक को रिलीज करिए और उसके बाकी और भी चीज़ें होती हैं, उसमें आपको, अ, कुछ हैंडल्स वगैरह भी बंद करने पड़ते हैं। अगर इतना आप डिटेल जानना चाहते हैं तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक है, आप जाइए क्लिक करिए, आपको एक आर्टिकल मिलेगा, पढ़ लीजिए, तो वहां पे पूरी चीज़ें बताई गई हैं कि इसको कैसे किया जाता है। और काफ़ी अच्छा वेबसाइट है, उसके ऊपर रेलवे से जुड़ी आपकी काफ़ी अच्छी इन्फॉर्मेशन आपको मिल जाएगी, तो आप उस वेबसाइट को एक बार देख सकते हैं रेलवे से जुड़े इन्फॉर्मेशन के लिए। तो चलिए हम एक वीडियो को देख लेते हैं कि उसमें fp bp कैसे इस bypass coupler के साथ जुड़ता है।
तो train के कोच के एंड में आपको दिखेगा कुछ इस तरह से सिस्टम में दिखता है एफपी और बीपी का। और यहाँ पे देखेंगे तो ये ब्रेक पाइप है, ग्रीन कलर का है, और ये एफपी पाइप है जो कि व्हाइट कलर का है। अब एक कोच का पाइप ये है और एक कोच का पाइप ये है, दोनों पाइप आपस में जोड़ दिए जाते हैं कुछ इस तरह से। यहाँ पे मान लीजिए जोड़ दिया गया और ये पाइप यहाँ पे देखेंगे तो यहाँ से जुड़ जाता है। अब होता क्या है, अगर इधर इंजन लगा हुआ है तो इधर से प्रेशर आता है और यहाँ से आगे चला जाता है, और अगर इधर इंजन लगा हुआ है तो इधर से प्रेशर आता है और इधर की तरफ चला जाता है। अब अगर कोच को बाईपास करना है, मान लीजिए इस वाले कोच को बाईपास करना है, तो क्या करेंगे, इसके लिए कुछ इस तरह की व्यवस्था की जाती है। देखिए यहाँ पे एक तरफ बीपी है, एक तरफ एफपी है। ये इसलिए किया जाता है क्योंकि अगर हम डायरेक्ट बीपी को एफपी के साथ जोड़ने की कोशिश करेंगे तो नहीं जुड़ेगा, यानी कि ये इसके साथ नहीं जुड़ा, नहीं जुड़ेगा। ये कुछ इस तरह से बनाया जाता है कि ये जब भी जुड़ेगा इसके साथ ही जुड़ेगा। तो हमें एक bypass coupler की जरूरत पड़ती है और इसे कहते हैं bypass coupler. और ये एक तरफ इसमें एफपी होता है और एक तरफ इसमें बीपी होता है। और ये कैसा होता है मैं आपको दिखा दूं, देखिए कुछ इस तरह से होता है।
इस, इस वाले कपलर को इसमें से ही निकाला जाता है, इसको काट दिया जाता है, काटने के बाद ये चीज निकल जाती है। तो दो ऐसा एक एफपी और एक बीपी लेके यहाँ पे कुछ इस तरह से जोड़ दिया जाता है और इसके बाद जो चीज बनती है वो है ये, और इसे कहते हैं bypass coupler. अब देखिए क्या होता है, मान लीजिए जिस कोच को बाईपास करना है, इस वाले कोच को हमें बाईपास, इस वाले कोच को बाईपास करना है, इसका जो ब्रेक पाइप है वो फट गया है, तो हम क्या करेंगे, इसको कुछ इस तरह से यहां जोड़ेंगे और ये वाला यहां जुड़ जाएगा। ये देखिए कुछ इस तरह से जुड़ जाएगा। अब ये वाला जो कोच है बाईपास हो गया और यहां से एफपी के पाइप से बीपी प्रेशर अगले कोच में चला जाएगा। लेकिन इससे समस्या ये होती है कि जो पूरा रेक है, जो पूरी ट्रेन है, वो सिंगल पाइप हो जाता है। तो इस चीज का ध्यान गार्ड और ड्राइवर को रखना पड़ता है कि गाड़ी सिंगल पाइप हो गई है, सिंगल प्रेशर से चल रही है, तो ब्रेकिंग का टाइम और रिलीजिंग का टाइम थोड़ा सा बढ़ जाता है। तो कुछ इस तरह से आप देख सकते हैं ये असेंबली है और ये जो चीज है ये हर ट्रेन के गार्ड के पास रहता है, जिसे bypass coupler कहते हैं। और ये बीच के सेक्शन के स्टेशन में भी होता है, अगर गार्ड को जरूरत पड़ती है तो वो स्टेशन से भी ले सकता है। बीच में जो भी छोटे बड़े स्टेशन होते हैं हर जगह ये चीज अवेलेबल होता है।
तो मुझे उम्मीद है कि आपको समझ में आ गया होगा कि ये bypass coupler क्या है, ये कैसे जुड़ता है, या फिर ट्रेन कोच को बाईपास कैसे किया जाता है, ICF कोच को बाईपास कैसे किया जाता है। अगर ये आपको जानकारी अच्छी लगी होगी तो वीडियो को लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। ऐसे अच्छे अच्छे वीडियोस देखने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। आज का वीडियो कैसा लगा कमेंट करके बताइएगा। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।